Hello dear student, welcome to Bridge Course 2023 and 24। इस वीडियो में हम 9th standard के English subject के Bridge Course के pre test को समझेंगे और पूरे 30 मार्क्स ऑब्टेन करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको अपने पूरे डिटेल फिल करना है, आपको अपना नाम लिखना है, रोल नंबर, स्कूल का नेम और डेट लिखना है। उसके बाद यहाँ पर पहला क्वेश्चन है और first question is select the correct alternative from the given options. के नीचे आए हुए ऑप्शंस में से आपको करेक्ट अल्टरनेटिव को चूज करना है। So first question is find the antonyms of the word happiness. के आपको नीचे आए हुए वर्ड्स में से हैप्पीनेस वर्ड का एंटोनिमस आपको ढूंढना है। तो हैप्पीनेस का जो एंटोनिम है वो है B unhappiness. Second is select the correct past participle of make. के मेक वर्ड का पास्ट पार्टिसिपल आपको ढूंढना है जो कि है C made. Third is give the proper punctuation in the following sentence. के नीचे आए हुए सेंटेंस में आपको प्रॉपर पंक्चुएशन लगाना है। So sentence is the teacher said to a student where do you come from. So इस सेंटेंस में हम जो पंक्चुएशन लगाएंगे और उसके पंक्चुएशन लगाने के बाद में ये सेंटेंस इस तरह बनेगा कि the teacher said to a student. तो यहाँ पे स्टूडेंट के बाद में एक कॉमा लगाना है, फिर टीचर का जो कोट है तो उसे हमें कोटेशन मार्क में रखने का है और सेंटेंस होगा where do you come from. और ये एक सेंटेंस एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, एक क्वेश्चन है, तो इसीलिए हम यहाँ पे एंड पर क्वेश्चन मार्क भी लगाएंगे। तो पंक्चुएशन के बाद में ये सेंटेंस कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। Fourth question is complete the word chain with the appropriate verb. Word chain को आपको अप्रोप्रिएट वर्ब से कंप्लीट करना है। तो पहला जो वर्ब है वो है लिसन। लिसन जो वर्ब है तो उसको हम देख रहे हैं कि एन से एंड हो रहा है, तो इसीलिए जो अगला वर्ब है तो वो एन से स्टार्ट हो रहा है। तो अगला वर्ब है नोट। नोट जो वर्ब है तो वो ई से एंड हो रहा है, इसलिए अगला जो वर्ब आ रहा है तो वो ई से स्टार्ट हो रहा है। और वर्ब है एजुकेट। अब एजुकेट जो वर्ब है तो वो भी ई से एंड हो रहा है, इसीलिए हम जो अगला वर्ब रखेंगे तो वो भी ई से स्टार्ट होना चाहिए और हमने इसके लिए वर्ब लिखा है enjoy. Fifth question is radio news belong to one of the following skill. के रेडियो न्यूज़ नीचे आई हुई किसी एक स्किल से बिलोंग करती है, तो वो है लिसनिंग, क्योंकि रेडियो को हम सुनते हैं। सिक्स है contracted form of will not is. के will not की कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म होती है सी वोंट। सेवन्थ है we use an exclamatory mark at the end of B exclamatory. के जब एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस आता है तो उसके एंड पर हम एक्सक्लेमेटरी मार्क का यूज़ करते हैं। एट्थ है the group of birds is called D flock. के बर्ड का परिंदों के झुंड को हम फ्लॉक कहते हैं।
नाइन्थ है the story of the life of a person written by that person him or herself is called C autobiography. कि अगर किसी एक इंसान की अपनी ज़िंदगी की कहानी वो ख़ुद से लिखे तो उस कहानी को, उस किताब को हम ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। टेंथ है you are walking on the road alone, कि आप एक रास्ते पर अकेले चल रहे हैं। All of a sudden a tiger come in front of you, अचानक एक शेर आपके सामने आ जाता है। What will be your probable action, कि आपका एक्शन कौन सा होगा। तो उस वक्त आप हड़बड़ा जाएंगे और चीख कर कहेंगे C oh my God. Next question है आंसर the following questions, के नीचे आए हुए क्वेश्चंस के आपको जवाब देना है। तो first question is which is your favourite emojis, कि आपके फेवरेट इमोजीज़ कौन से हैं। तो आपके जो भी फेवरेट इमोजीज़ है तो वो आप अपने नोटबुक में लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ आपको एग्जाम्पल के तौर पे लिखे हैं बहुत सारे इमोजीज़, आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि my favourite emojis are, और यहाँ पे जितने इमोजीज़ है तो ये सबके सब मेरे फेवरेट है। आपके जो भी फेवरेट होंगे तो आप उनको लिख सकते हैं। Second is put the following words in alphabetical order, के नीचे आए हुए वर्ड्स को आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में रखना है, यानी आपको अल्फ़ाबेटिक देखना है, अल्फ़ाबेट्स देखना है और अल्फ़ाबेट में जो पहला आता है तो उससे स्टार्ट होने वाले वर्ड को पहले रखेंगे, उसके बाद में दूसरे को। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चेयर पहले आना चाहिए क्योंकि सी पहले आता है, फिर गन आएगा क्योंकि जी उसके बाद में आता है, फिर टेबल आएगा क्योंकि टी तीसरे नंबर पे आएगा, और ज़ीब्रा जेड सबसे एंड पर आता है इसलिए हमने ज़ीब्रा को एंड पर रखा है। थर्ड है what is the root word in happiness. Happiness word में रूट वर्ड कौन सा है? तो हैप्पीनेस वर्ड में रूट वर्ड हैप्पी होता है। Fourth is I give tickets to passengers, who am I, कि मैं पैसेंजर्स को, यात्रियों को, मुसाफिरों को टिकट्स देता हूँ तो मैं कौन हूँ। यानी हमें पहचानना है कि वो आदमी या वो शख्स, वो इंसान जो यात्रियों को, मुसाफिरों को, पैसेंजर्स को टिकट बेचता है तो उसे हम क्या कहते हैं। तो इंडिया में ऐसे आदमी को जो विंडोज़ पे होता है और टिकट काउंटर पे होता है और लोगों को टिकट देता है तो उसे हम बुकिंग क्लर्क कहते हैं। वैसे अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग जगहों पे उसके अलग-अलग नाम हो सकते हैं, लेकिन जो उसका ऑफिशियल टाइटल होता है तो वो बुकिंग क्लर्क होता है। Fifth is she is a beautiful girl. तो इस क्वेश्चन में हमें ऐड क्वेश्चन टैग, हमें एक क्वेश्चन टैग लगाना है। तो इसका क्वेश्चन टैग होगा she is a beautiful girl isn't she. तो इजंट she इसका एक क्वेश्चन टैग है। क्वेश्चन टैग कैसे बनाए जाते हैं तो उसके ताल्लुक से मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई है, तो उसको आप देख सकते हैं, लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Six is replace the underline word, के अंडरलाइन वर्ड को आपको रिप्लेस करना है।
तो हैवी रेन, हैवी रेन में आप देख रहे हैं कि रेन को हमें रिप्लेस करना है, तो उसके लिए हम उसका सिनोनिमस लेकर आएंगे, ऐसा वर्ड लेकर आएंगे जो कि उसके ही मीनिंग रखता हो। तो शॉवर के माने भी रेन के होते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे रखा है heavy shower. Seventh is write any two good qualities of your friend, कि आपके दोस्त की कोई दो अच्छी क्वालिटीज़, दो अच्छी खूबियाँ, दो अच्छे गुण आपको लिखना है। तो हमने यहाँ पर लिखा है कि the two good qualities of my friend are, कि मेरे दोस्त की दो अच्छी क्वालिटीज़ ये है। First is he is trustworthy, के वो भरोसे के लायक है, और second is he is generous, के वो बहुत ही दयावान है, बहुत ही जनरस है। तो आपके दोस्त की कोई भी अगर दो क्वालिटीज़ इसके अलावा होंगी तो आप वो भी लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपके आसानी के लिए दो क्वालिटीज़ लिखी है। Eighth question is what does the following idiom mean, कि नीचे आए हुए इडियम के क्या मीनिंग है। तो इडियम है not somebody's cup of a tea. तो इसके मीनिंग ये होते हैं कि it means that the person does not have any interest in और in does not enjoy doing something specific. के इसका मतलब ये होता है कि किसी इंसान का अगर किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है या उसको कोई काम करने में मज़ा नहीं आता है तो हम कहते हैं कि it's not his cup of tea. Ninth है suggest one word for the following, कि नीचे आए हुए एक पूरे सेंटेंस को आपको एक वर्ड में बताना है। और सेंटेंस पूरा यह है कि a person who competes in sports, कि वो पर्सन, वो वो इंसान, वो आदमी जो कि स्पोर्ट में कम्पीट करता है, हिस्सा लेता है, भागीदारी करता है, तो उसे हम स्पोर्ट्स पर्सन कहते हैं। Tenth is what is your hobby, कि आपकी हॉबी क्या है। तो आपकी जो भी हॉबी होंगी आप उसको लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ आपके एग्जाम्पल देने के लिए आपके लिख लिए, या आप चाहे तो पूरा का पूरा आंसर भी लिख सकते हैं। So answer is my hobbies are reading, watching TV and movies and playing badminton, कि मेरी हॉबीज़ है पढ़ना, टीवी और मूवीज़ देखना और बैडमिंटन खेलना। इसके अलावा अगर आपकी कोई हॉबी है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। Third question is explain the following questions, कि नीचे आए हुए क्वेश्चंस को आपको एक्सप्लेन करना है, यानी आपको उसको डिटेल में लिखना है। तो first question is what are the advantages of reading and listening to a joke, के जोक को पढ़ने और सुनने के क्या एडवांटेजेस है, क्या फ़ायदे हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ फ़ायदे लिखे हैं। And answer is reading and listening to jokes can refresh our minds and provide a release from stress, के जोक सुनने और पढ़ने से हमारे माइंड रिफ्रेश होते हैं और हमको स्ट्रेस से, तनाव से छुटकारा मिलता है। They have the ability to strengthen our relationship, कि हमारे रिलेशनशिप को भी मजबूत करने में इससे मदद मिलती है। यानी अगर हमारे हंसी खुशी का हल्का फुल्का माहौल रहेगा तो हमारे रिलेशनशिप भी उससे मजबूत होंगे। And improve our language skill, और उसके वजह से हमारी जो लैंग्वेज स्किल है वो भी अच्छी होती है, क्योंकि हमको जोक पढ़कर बहुत सारे नए नए वर्ड्स मालूम चलते हैं और नए नए वर्ड्स को हमको सीखने में मदद भी मिलती है। While fostering a better understanding of different cultures, और अलग अलग जो कल्चर्स होते हैं तो उसको अच्छे तरीके से समझने भी हमको मदद मिलती है।
तो ये है जोक को पढ़ने और सुनने के फ़ायदे। Second question is make a list of place where you listen to announcements. कि आपको ऐसे प्लेसेस की, ऐसी जगह की लिस्ट बनानी है जहाँ पर आपको अनाउंसमेंट सुनाई देते हैं। तो अनाउंसमेंट तो हमको बहुत सारी जगहों पर सुनाई देते हैं, यहाँ पे हमने कुछ एग्जाम्पल के तौर पर लिखी है। So answer is we listen announcements at bus stations and railway station and at religious places and at our schools and at fairs and exhibition and at crowded places. के हमें अनाउंसमेंट सुनाई देते हैं बस स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन पे, जो धार्मिक प्लेसेस है वहाँ पर, हमारे स्कूल में भी कभी-कभी अनाउंसमेंट होते हैं, जो मेले होते हैं, एग्जीबिशंस होती है, नुमाइश होती है, वहाँ पर भी अनाउंसमेंट होते रहते हैं, और जो भीड़ भाड़ वाली जगह होती है तो वहाँ पर भी अनाउंसमेंट होते रहते हैं। Third is what do you do with your friends during the school time. कि स्कूल टाइम में आप अपने दोस्तों के साथ क्या करते हो। तो answer is we study, chit chat and play together during school times. कि हम पढ़ते हैं, बातें करते हैं, गपशप करते हैं और एक साथ खेलते हैं स्कूल टाइम में। Fourth question is why do we celebrate festival. कि हम फेस्टिवल्स को, त्योहारों को क्यों मनाते हैं। तो इसका आंसर है कि we celebrate festival for different reasons. कि हम अलग-अलग रीजंस की वजह से फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करते हैं। First is on religious occasions. के जो रिलीजियस ओकेजन होते हैं, धार्मिक और मजहबी त्यौहार होते हैं, तो उसके वजह से भी हम उसको मनाते हैं। Second is to mark the birthdays and death anniversaries of our great leaders and important religious personalities. के जो हमारे लीडर्स गुजर चुके या जो इम्पोर्टेंट अहम रिलीजियस पर्सनालिटीज़ गुजर चुकी, तो उनके बर्थडे को या उनकी डेथ एनिवर्सरी को भी मनाने के लिए हम फेस्टिवल्स मनाते हैं। And third is to enjoy the starting और एंडिंग ऑफ सम सीजन्स। के बहुत सारे सीजन्स मौसम होते हैं तो वो शुरू होने पर भी या ख़त्म होने पर भी हम फेस्टिवल्स को मनाते हैं। Fifth is which is your favourite animal and why. के आपको बताना है कि आपका फेवरेट एनिमल कौन सा है और क्यों है। तो इसके जवाब में हमने लिखा है कि I like horse because of its strength, speed and intelligence. कि मुझे घोड़े बहुत पसंद हैं कि उसके मजबूती की वजह से, उसकी स्पीड की वजह से और उसकी इंटेलिजेंस की वजह से। It is a symbol of courage, और इसलिए भी क्योंकि वो एक करेज का, बहादुरी का सिंबल है, निशानी है। And it was a friend of many great warriors in battlefield, और वो बहुत सारे बहादुर योद्धाओं का दोस्त रहा है बहुत सारी जंगों के मैदानों में। तो इसीलिए हमको घोड़े पसंद है। अगर आपको घोड़े के अलावा कोई जानवर पसंद है तो आप उसको भी लिख सकते हैं, आप अपने आंसर इससे डिफरेंट भी रख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के मदद से आप लोगों ने इस Pretest में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं तो उनके आंसर्स लिखे होंगे और आपको इस वीडियो के मदद से पूरे 30 मार्क्स ऑब्टेन करने में मदद मिली होंगी। अगर आप चाहते हैं कि हम 9th standard के Bridge Course को कम्प्लीटली कवर करें तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरह की अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in my next video.